Hello hello hello, good afternoon. आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर, जहां पर आप तैयारी कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ बोर्ड की। जी हां, आज होने वाला है क्लास ट्वेल्थ का लास्ट लेक्चर। आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया है according to the N C E R T book. Even अगर आप सेंट्रल बोर्ड से भी नहीं है, स्टेट बोर्ड से भी हैं, तो भी आप मेरे सारे लेक्चर्स को देख सकते हैं, क्योंकि मैंने प्रिपरेशन ही ऐसे कराई है और मैंने स्ट्रैटेजीज भी आपको बताई हैं कि अगर आप स्टेट बोर्ड वाले स्टूडेंट हो तो आपको एग्जाम में कैसे लिखना है, कितना लिखना है। क्वांटिटी वहां पर क्वालिटी के साथ साथ बहुत मैटर करती है। सेंट्रल बोर्ड का अगर आप एग्जामिनेशन देने वाले हो, आई सी एस ई और सी बी एस ई से अगर आप हो दो हज़ार चौबीस में, तो मैंने बताया है कि वहां पर क्वालिटी कैसे क्वांटिटी को ओवरकम करती है। ठीक है, तो आपको वहां पे क्वालिटी का ध्यान रखना है या क्वांटिटी का ध्यान रखना है, लेकिन एग्जाम देना है क्लास ट्वेल्थ बोर्ड का। एक एक करके मेरी प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस देखते जाइए, अपने नोट्स बनाते जाइए, डायग्राम्स ड्रॉ करते जाइए। evolution वाले चैप्टर में कोई डायग्राम नहीं है एक्सेप्ट स्टेनले मिलर का जो मैंने एक्सपेरिमेंट आपको पढ़ाया है, उस एक्सपेरिमेंटल सेटअप को ड्रॉ करना आपको आना चाहिए। उसमें सारी चीजें प्रॉपर लेवल करना लेवल करना है आपको। उसमें सारे जो भी गैसेस वैसेस जो भी उनका मिक्सचर था, जो भी ऑक्सीजन का प्रेजेंस बिल्कुल भी मत शो कर देना वहां पर, जो भी रेशियो था उनका गैसेस का वो आपको ध्यान में रखना है। थर्मोमीटर दिखा देना, कूलेंट बता देना एक जगह पर, फ्रेश मीथेन और अमोनिया एंटर कर रही है ये भी आप बता देना, टेम्परेचर दिखा देना, जहां से हम सैंपल निकालने वाले हैं, वो पूरा सेटअप आप एक बार अपने दिमाग में मेमोराइज कर लो और रिवाइज कर लो। इस चैप्टर में और कहीं पर भी आपको डायग्राम्स याद करने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा फैक्चुअल चीजें पढ़नी है। फैक्चुअल चीजें ही मैंने आपको बताई हैं, कौन सी थ्योरी किसने दी थी, उस थ्योरी में कितनी बातें कही थी, उन बातों के फिर अपोज किसने किया, कौन से साइंटिस्ट थे जो बायोजेनेसिस को सपोर्ट करते थे, कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने ए बायोजेनेसिस के अगेंस्ट थ्योरी दी या जिन्होंने पूरी तरीके से डिस्कार्ड कर दिया, लेमार्क की थ्योरी में क्या क्या कहा गया था, फिर लेमार्क की थ्योरी को किन बातों के ऊपर उसके कुछ पॉइंट्स को क्रिटिसाइज किया गया, कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्रिटिसाइज किया था, डार्विन ने अपनी थ्योरी में क्या मॉडिफिकेशन किए, डार्विन फिंचेस कहाँ से आई थी, किस चीज का बेस्ट एग्जाम्पल है डार्विन फिंचेस का, नेचुरल सिलेक्शन क्या कहा था डार्विन ने नेचुरल सिलेक्शन के बारे में, उसके बाद नियो डार्विनिज्म में कौन सी बात कही गई थी, ये सारी कहानी मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। कल मैंने आपको बताया था human evolution के बारे में, पूरा का पूरा human evolution कल के लेक्चर में मैंने खत्म कर दिया था। आज ये लास्ट लेक्चर है आपका, जहां पर थोड़ा एक छोटा सा टॉपिक रह गया है हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल, जहां से आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आ सकता है। ज्यादातर तो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन, थ्योरी वाले क्वेश्चन आते हैं, बहुत कम होता है बायो में ऐसे कि कभी न्यूमेरिकल वाला क्वेश्चन दे दिया जाए, लेकिन अगर दे दिया तो तो हम तो छोड़ नहीं सकते, हम स्किप नहीं कर सकते। तो आपको मैं आज हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल बताऊंगी। उस प्रिंसिपल को या उस इक्वेशन को इस्तेमाल करके अगर क्वेश्चन आता है, नीट में तो आता है, आता है तो आपको उससे सोल्यूशन कैसे निकालना है। थ्योरी है उसके बारे में थोड़ा सा बता दूं, थ्योरी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती है हार्डी वाइनबर्ग प्रिंसिपल के बारे में, उसकी इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फटाफट से आप सेशन को शेयर कर दीजिए। और जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में बायोलॉजी की तैयारी कर रहे हैं और बायोलॉजी के लिए पेपर देने वाले हैं दो हज़ार चौबीस में, तो आपके बायोलॉजी का सिलेबस मैंने यहाँ पर कंप्लीट कराया है। चलो थोड़ा हम आपकी किताब भी देख लेते हैं। अच्छा, ये मैंने सारा कल आपको पढ़ा दिया था, ये human evolution के बारे में है। एक एक करके मैंने फॉसिल, सारे फॉसिल्स आपको समझाए, हर एक फॉसिल का क्या स्पेशल कैरेक्टर है वो मैंने आपको बताया, हर फॉसिल की कितनी क्रेनियल कैपेसिटी है, ब्रेन की कैपेसिटी कितनी थी, कितना उन्होंने अपने दिमाग को इस्तेमाल किया था वो मैंने आपको बताया था। ये सारी चीजें, और आज के कहाँ तक पढ़ा था, लिविंग मॉडर्न ह्यूमन तक आपको सारी चीजें बताई थी कि आज का हमारा जो मॉडर्न ह्यूमन है उसकी खास बातें क्या है। तीन चार क्वेश्चन देख लेते हैं, वन मार्क के जो क्वेश्चन इस चैप्टर में से आते हैं वो क्वेश्चन हम एक बार देख लेते हैं। क्या क्वेश्चन आया हुआ है आपके एग्जाम में, देखो ये क्वेश्चन आया, ये नीट में भी आया है और ट्वेल्थ बोर्ड में भी आया है। क्वेश्चन में पूछा गया है आपसे, ध्यान से देखिए कि अर्ली एटमोस्फेयर कैसा हुआ करता था अर्थ पर, पृथ्वी पर शुरुआत में एटमॉस्फेयर कैसा हुआ करता था, फटाफट बता दो। मैंने आपको अर्ली अर्थ कंडीशन भी बताई है, लेटर अर्थ कंडीशन भी बताई है, जिनकी वजह से लाइफ पॉसिबल हुई अर्थ पर। तो फटाफट से बता दीजिए इसमें आंसर क्या होगा। फिर हम थोड़ा सा हार्डी वाइनबर्ग भी समझेंगे, आपकी किताब भी देखेंगे, एन सी ई आर टी के पूरा पी डी एफ की एक एक लाइन मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाली हूँ कि मैंने क्या क्या पढ़ा दिया है, कुछ रह गया है तो उसको भी डिस्कस कर दूंगी। ठीक है, चलिए फटाफट बताइए। अगर हम अर्ली अर्थ कंडीशन की बात करें तो हमें पता है हमारा जो पृथ्वी थी किस वजह से उसके ऊपर लाइफ पॉसिबल नहीं थी, कि ऑक्सीजन नहीं थी, है ना, प्लस बहुत सारी जहरीली गैसें ही गैसें और वॉल्केनिक इरप्शंस हो रहे थे। लेकिन मेजर फैक्टर क्या है, there was no oxygen, absence of oxygen. और एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन जहां पर होता है ऐसे एनवायरनमेंट को हम रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट कह देते हैं। ठीक है, अर्ली अर्थ पर रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट होने की वजह से लाइफ पॉसिबल नहीं थी। ऑप्शन समझ में आ गया। नीट में भी इतना ही सिंपल सवाल पूछा जाता है, पर बच्चों को रिड्यूसिंग और ऑक्सीडाइजिंग में पता नहीं होता। Oxidising means presence of oxygen, in the presence of oxygen. चलिए, तो लेटर अर्थ कंडीशन ऑक्सीडाइजिंग हो गई थी, लेकिन अर्ली अर्थ कंडीशन कैसी थी, रिड्यूसिंग थी। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो, सेकंड में क्या बोल रहा है, इवोल्यूशनरी बायोलॉजी। इवोल्यूशनरी बायोलॉजी, ये इवोल्यूशनरी बायोलॉजी किसका अध्ययन कहलाता है? हमारे विज्ञान की ऐसी कौन सी शाखा है जिसमें आप इवोल्यूशनरी बायोलॉजी के बारे में पढ़ते हो, या फिर हम इवोल्यूशनरी बायोलॉजी में किसको पढ़ते हैं? हमने पूरा evolution पढ़ लिया, पंद्रह दिन बीस दिन में पूरा evolution पढ़ा। evolution क्या होता है, क्यों होता है, evolution के समय में मैंने आपको क्या क्या चीजें पढ़ाई हैं, उनको ध्यान में रखते हुए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। चलिए फटाफट बताइए, इवोल्यूशनरी बायोलॉजी किसका अध्ययन कहलाता है? What is the study of evolutionary biology?
तो हमने एवोल्यूशनरी बायोलॉजी में क्या पढ़ा था? हमने हमारी पृथ्वी पर जो बदलाव हो रहे थे जीवन में समय के साथ, उसकी उसका ही तो अध्ययन किया था। अर्थ पर पहले लाइफ कौन सी थी? सिंगल सेल थी, उससे पहले कोई भी लाइफ नहीं थी। धीरे धीरे हमने देखा लाइफ में भी सबसे पहले सिंपल लाइफ आई, यानी कि इन्वर्टिब्रेट्स आए थे। इन्वर्टिब्रेट से फिर एक एक करके वर्टिब्रेट की कैटेगरी आती चली गई, जैसे कि आपकी fishes, amphibian, reptiles, birds and mammals. According to the time there was no life before. आज से लगभग zero point five million year पहले कोई लाइफ नहीं थी। फिर पहली लाइफ जब ओरिजिनेट हुई वो कितने टाइम पहले? Point five billion sorry million year ago पहले लाइफ आई। ह्यूमन का evolution कब हुआ है? आज से लगभग, कल ही बताया था मैंने आपको, पच्चीस हजार साल पहले ही हुआ है। तो समय के साथ हमने पृथ्वी पर जीवन में हो रहे बदलाव का अध्ययन किया, <laughs> यही तो किया था हमने, है ना। डायनासोर्स आए पृथ्वी पर, हमें उनका कंकाल मिला, इससे हमने आइडिया लगाया कि इतने बड़े बड़े ऑर्गेनिज्म भी हमारी पृथ्वी पर रहकर जा चुके हैं, उनका समय कितना पुराना रहा होगा। Dryopithecus, Sivapithecus, Ramapithecus, Kenyapithecus, Homo habilis, Homo erectus, Neanderthal man, Peking Peking man, Cro Magnon, ये सब हमने पढ़े। इन सब का क्या evolution ही तो हुआ है, बदलाव हुआ इनमें समय के साथ साथ। इसको हम कहते हैं evolutionary biology. Changes in the life forms in changes in the history of the life forms on earth is known as evolutionary biology. समझ में आया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। क्वेश्चन पूछा है अर्थ, अर्थ का ओरिजिन कब हुआ है? तो देखिए यूनिवर्स का ओरिजिन भी बताया था, अर्थ का ओरिजिन भी बताया था और लाइफ का ओरिजिन भी मैंने आपको बताया था। बताइए अर्थ का ओरिजिन बताइए मुझे। यूनिवर्स की जब, अब आप तो जानते ही हो, सबसे पहले अगर हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में जाते हैं तो हमने कहा था एक खाली जगह है, है ना, करोड़ों साल पहले एक खाली जगह थी। एक दिन उस खाली जगह में बॉम्बार्डमेंट हुआ और यूनिवर्स बन गया, ब्रह्मांड बन गया, है ना। जब ब्रह्मांड में धीरे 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 टेम्परेचर और प्रेशर ये सब नॉर्मल होने लगा तो वहां पर बहुत सारी गैलेक्सीज बनने लगी। यही मैंने आपको बताया था। करोड़ों गैलेक्सी है हमारे ब्रह्मांड में, उन करोड़ों गैलेक्सी में से हमारी गैलेक्सी है मिल्की वे गैलेक्सी, है ना। हमारे पास भी बहुत सारे प्लैनेट हैं, बहुत सारे सितारे हैं, एक सूरज है, एक चंद्रमा है, हमारे पास क्लाउड्स हैं, बादल है डस्ट के और धूल के और गैसेस के बने हुए। तो हमारी मिल्की वे गैलेक्सी में एक प्लैनेट है जिसका नाम है अर्थ। अर्थ वो प्लैनेट है जिस पर लाइफ पॉसिबल है। अभी तक तो रिसर्च ऐसा ही कहती है।
इन्होंने पूछा है अर्थ कब बना था। यूनिवर्स की जब मैंने बात की थी तो मैंने आपको बताया था forty billion year ago universe बना, और लगभग तीस पैंतीस बिलियन ईयर तक यूनिवर्स में सिर्फ गैलेक्सीज ही गैलेक्सीज बनती जा रही थी, बनती जा रही थी, बनती जा रही थी, बनती जा रही थी। और अर्थ का जो ओरिजिन हुआ, ओरिजिन ऑफ अर्थ की हम बात करें, वो आज से लगभग four to four point five billion year ago पहले हुआ, है ना। अर्थ आई आज से लगभग four to four point five billion year ago पहले। और अगर हम फर्स्ट लाइफ फॉर्म की बात करें, पहले जीवन की बात करें, पृथ्वी पर पहला जीवन कब आया था, ये भी मैंने आपको बताया। ये डाटा इस पर्टिकुलर चैप्टर में से फैक्चुअल और डाटा वाले क्वेश्चन के ही सबसे ज्यादा एग्जाम्स में आते हैं क्वेश्चन, मतलब ठीक है, आपको यहाँ पर फैक्ट्स याद करने ही पड़ेंगे। अब क्योंकि मैं ये बात, ये चीज तो मैं हर हर लेक्चर के स्टार्टिंग में बताती ही बताती हूँ आपको, ताकि आपको बोलने से याद हो। मुझे तो याद है, आपका याद करना जरूरी है, ठीक है। अब अगर हम फर्स्ट लाइफ फॉर्म की बात करें, पहला जीवन कब आया था? आज से मात्र point five billion year ago. समझ में आ रहा है? फर्स्ट लाइफ कहा है मैंने, ह्यूमन नहीं कहा। और जब ह्यूमन की बात की जाती है तो ऐसा कहा जाता है कि अगर आप ह्यूमन की बात करोगे तो लगभग पच्चीस हजार साल पहले ह्यूमन आए। Not true human, true human की बात नहीं कर रही हूँ, ह्यूमन की तरह दिखने वाले, या फिर आप कह सकते हो हमारे एप्स जो एंसेस्टर हैं हमारे, उनके जैसे दिखने वाले कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स आए। कब आए? आज से पच्चीस हजार साल पहले, अभी से, आज से नहीं मतलब अभी से पच्चीस हजार साल पहले। और दस हजार साल पहले एक्चुअल ह्यूमन आया जिसने evolution स्टार्ट किया। जैसे आप होमो इरेक्टस कहते हो, Homo habilis, Homo erectus. Homo erectus में हमने कल तीन अलग अलग फॉसिल्स की स्टडी की थी। आपका निएंडरथल मैन था, जावा एप मैन था, आपका पेकिंग मैन था, फिर क्रोमैग्नन आया, फिर मॉडर्न मैन आया। ये सारे आपके ट्रू ह्यूमन थे, ठीक है, ये सारे फॉसिल्स थे। और मॉडर्न मैन आज तो आप देख ही रहे हो, हम हम हैं मॉडर्न सबसे एडवांस। तो देख लो जरा क्या पूछा है, अर्थ कितने टाइम पहले इसका ओरिजिन हुआ है अप्रोक्सीमेट। अगर हम इस ऑप्शन में देखें four point five billion year ago मैंने बोला है, तो आप ऑप्शन में देखिए क्या लगाओगे, four to four point five billion year ago, ठीक है जी। यूनिवर्स का, अच्छा नीट में ही ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, नीट में भी बिल्कुल ऐसे ही इतने ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन। लेकिन क्या होता है ना, हमें इतना कुछ याद करना होता है बायो में, इतना कुछ रिवाइज करना होता है कि हमारे दिमाग में सारे कॉन्सेप्ट इधर से उधर मिक्स हो जाते हैं अगर हम रिवीजन नहीं करते हैं। आपको अब अपने बोर्ड्स के लिए, नीट के लिए रिविजन करना शुरू करना होगा। पहली बात, जब हम बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं, हम नीट की अगर तैयारी कर रहे हैं, हमारा टारगेट है नीट और हमारा साथ ही साथ एग्जाम है बोर्ड का, तो देखो बोर्ड्स के एग्जाम के साथ मैं आपको गारंटी देती हूँ सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा सिलेबस आप कवर कर लेते हो अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हो तो।
क्योंकि जब बोर्ड्स का एग्जाम आपका फरवरी मार्च में हो जाता है, सिक्सटी परसेंट सिलेबस खत्म हो गया, अब आपको थ्योरी नहीं पढ़नी है, यहाँ पर टाइम आपका बचता है नीट की तैयारी करने के लिए, है ना, मेडिकल की तैयारी करने के लिए। आपके पास दो से ढाई महीने होते हैं, आराम से आप उसमें वन मार्क के क्वेश्चन के लिए जो फोर्टी परसेंट डाटा बचा हुआ है ना, उसको आराम से रिवाइज कर सकते हो, है ना। तो फोर्टी परसेंट डाटा को रिवाइज करिए, बाकी जो सिक्सटी परसेंट डाटा था उस सिक्सटी परसेंट डाटा आपका ट्वेल्थ का है, पूरा थ्योरी वाइज है, तो उस थ्योरी को पढ़ लो आप और वन वर्ड पढ़ लो आप, आपका पूरा टाइम बच जाएगा। और अगर स्ट्रैटेजी चाहिए तो ट्वेल्थ के बाद मुझसे मिलिएगा, मैं नीट की स्ट्रैटेजी भी बता दूंगी आपको, ठीक है। चलिए, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option D will be the right answer, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, अगर किसी ने नहीं लिखा है तो प्लीज आप, अगर आपको पूरा लेक्चर नहीं लेना है तो एटलीस्ट ये डाटा तो आप पढ़ लीजिए, इतना डाटा आप याद कर लीजिए, ठीक है। आगे बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, Which of the following was most likely absent in the free form in the primordial atmosphere at the time of origin of life? जब जीवन की उत्पत्ति हो रही थी, जब लाइफ का ओरिजिन हो रहा था, तब अर्थ पर जो एटमॉस्फेयर था उस एटमॉस्फेयर में किस चीज की इनमें से एब्सेंस थी? जो एब्सेंस होगा उसी की वजह से अर्थ पर लाइफ पॉसिबल नहीं थी। ये हम क्वेश्चन पहले भी कर चुके हैं। ऑक्सीजन की एब्सेंस होने की वजह से ये सारी जहरीली गैसें तो निकल ही रही थी, प्लस कार्बन डाइऑक्साइड भी निकल रही थी, और जो भी पानी था वो वेपर के फॉर्म में उड़ जा रहा था, इतना ज्यादा टेम्परेचर था, एसिड रेन गिर रही थी उस वक्त, ठीक है। तो एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन की वजह से there was no possibility of life and it is actually early earth condition. Ammonia, methane, hydrogen, carbon dioxide, water vapour, they were present in abundant quantity but they are not supporting life. समझ में आया ये क्वेश्चन? समझ में आपको? चलो एक और क्वेश्चन है हमारे पास। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, in terms of geological time scale quaternary period, quaternary period सबसे लास्ट में आया, सबसे एडवांस पीरियड यही यही पीरियड चल रहा है। अगर आप बात करोगे ना आज के टाइम पर तो क्वाटरनरी पीरियड ही चल रहा है। Quaternary period consist up of two epochs, ये दो इपॉक्स से मिलकर बना हुआ है। मैंने आपको बताया है एरा को हम डिवाइड करते हैं पीरियड में, पीरियड को हम डिवाइड करते हैं इपॉक्स में, है ना। तो क्वाटरनरी पीरियड बना है आपका होलोसीन एंड प्लीस्टोसीन का। प्लीस्टोसीन वो समय है जब इंसान ने सिविलाइजेशन करना शुरू कर दिया, ह्यूमन ने सिविलाइजेशन, ह्यूमन अपीयर हुए और ह्यूमन सिविलाइजेशन बिगिन हुआ। ये सबसे एडवांस यही समय है जो आज के समय पर चल रहा है प्लीस्टोसीन। जब हम सब मर जाएंगे और कोई नई स्पीशीज हमारे पूरे अर्थ पर डोमिनेट करेगी, तब एक और एरा जोड़ा जाएगा नीचे। समझ में आ गया? लेकिन अभी तो हम डोमिनेट कर रहे हैं, इसीलिए ये हमारा समय है, हमारा वक्त है, प्लीस्टोसीन हमारा इपॉक है। समझ में आया यहाँ तक सारी सिचुएशन? क्वेश्चन समझ में आ गया? देखिए जरा क्वेश्चन अगला है क्या? कोई नहीं है। चलिए क्वेश्चन सारे खत्म हो गए। ये वन वर्ड क्वेश्चन होते हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं। वन वर्ड क्वेश्चन हो गए हैं, सारी थ्योरी हो गई है, थोड़ा सा किताब भी देख लेते हैं।
नहीं पहले हम पढ़ लेते हैं हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल के बारे में। चलिए, हार्डी वीनबर्ग लॉ, क्योंकि अब आप सभी ने evolution पढ़ लिया है, नेचुरल सिलेक्शन पढ़ लिया है, नेचुरल सिलेक्शन क्या होता है, ठीक है। तो एक बार हम हार्डी वीनबर्ग, दो साइंटिस्ट थे, इन्होंने स्टडी की म्यूटेशन पर। म्यूटेशन क्या होते हैं? Sudden change in the environment, इसे हम म्यूटेशन कहते हैं। म्यूटेशन में बहुत ज्यादा स्टडी की, पॉपुलेशन के बारे में बहुत ज्यादा स्टडी की, किसी भी एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन को लिया जाए ले और उस पॉपुलेशन में जो चेंजेस हो रहे हैं, होंगे या नहीं होंगे, क्या क्या आप कह सकते हो, क्या फ्रिक्वेंसी है कि कोई चेंज होगा या नहीं होगा, जेनेटिक लेवल पर कोई मॉडिफिकेशन आएगा नहीं आएगा, ये सब हार्डी और वीनबर्ग ने स्टडी किया। स्टडी करने के बाद इन्होंने एक प्रिंसिपल दिया, ठीक है। उस प्रिंसिपल में ये कहा करते थे कि कोई भी एक पॉपुलेशन ले लो, एक बहुत बड़ी कोई पॉपुलेशन ली, उस पॉपुलेशन में जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो आपस में सेक्सुअली रिप्रोडक्शन कर रहे हैं, ठीक है भाई, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहे हैं। दूसरा उन्होंने बोला सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वजह से उस एक लार्ज पॉपुलेशन में relative frequency of alleles, alleles क्या होते हैं हम जानते हैं, एक पर्टिकुलर जीन के दो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट एलील्स होते हैं। Every single gene has two forms and these two forms are known as alleles. ये जो एलील्स होते हैं इनके अपीयरेंस जो है वो कांस्टेंट रहता है। The frequency of नहीं the relative frequency of alleles in a large population remain constant from generation to generation where organisms are sexually reproducing. फिर से देखते हैं प्रिंसिपल क्या दिया यहाँ पर। इन्होंने कहा एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन ले लो, ठीक है, in a large population relative frequency, देखो रिलेटिव वर्ड हम कहाँ लगाते हैं, जब हम दो चीजों को आपस में कंपेयर कर रहे हैं। मैंने आपको रिलेटिव डेटिंग समझाया था, कैसे हम फॉसिल्स की एज पता करते हैं, एक पुराना है एक नया है, दोनों को आपस में कंपेयर कर रहे हो, जो हमारी पृथ्वी की सतह पर ऊपर ऊपर मिल जाएगा वो नया नया होगा, जो जितना ज्यादा खोदने पर अंदर मिलेगा वो उतना ज्यादा पुराना होगा। दोनों को आपस में देखा तो एक नया है एक पुराना है, this is relative. मेरे बगल में एक शॉर्ट हाइटेड पर्सन खड़ा हो तो आप आराम से बोल दोगे मैम रिलेटिव हाइट क्या है दोनों की, एक की कम है एक की ज्यादा है, सीधा सा बता दोगे ना। यही हम बात कर रहे हैं relative frequency of alleles. Alleles आप समझ गए, मैंने बोला एक जीन है, सपोज कर लो ये जीन आई कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, आई कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो इसके हमेशा क्या होते हैं, दो फॉर्म्स होते हैं, एक फॉर्म पापा से आता है एक फॉर्म मदर से आता है, ऑब्वियस सी बात है, है ना। तो दो फॉर्म होंगे उसके, या तो हो सकता है पापा की आंखें ब्राउन हो, मम्मी की आंखें ब्लैक हो, अब दोनों हैं तो आई कलर ही ना, लेकिन दो अलग अलग हैं एलील्स इसके, एक फादर की तरफ से एक मदर की तरफ से, तो ये होते हैं एलील्स। तो जो फ्रिक्वेंसी है इन एलील्स की ये हमेशा कांस्टेंट रहती है from generation to generation, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन। एक और कंडीशन क्या है, कंडीशन देखो यहाँ पर, इन सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है, रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स, ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं उनमें ये पॉसिबिलिटी है, कांस्टेंट रहेगी वैल्यू। अच्छा, इन्होंने ये स्टेटमेंट दे दिया, इसमें आपको दो चीजें याद रखनी है। एक तो यहाँ पर बात की जा रही है लार्ज पॉपुलेशन की, पॉपुलेशन बहुत बड़ी होनी चाहिए, जैसे ह्यूमन पॉपुलेशन ले लो, प्लस उस पॉपुलेशन की जो स्पीशीज है वो आपस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन परफॉर्म करनी चाहिए। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रही है तो कंडीशन सेटिस्फाई होती है। और भी इन्होंने इसके अलावा कंडीशंस लगा दी। इन्होंने कहा सिर्फ इतनी ही कंडीशन फुलफिल नहीं होती है, मैं तीन चार कंडीशन और कहना चाहता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ ऐसी पॉपुलेशन जिसमें कभी भी कोई म्यूटेशन ना हो, म्यूटेशन हो जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है कांस्टेंट नहीं रहेगा, हम जानते हैं चेंज हो जाएगा, जिसमें कभी कोई म्यूटेशन रहा हो। दूसरी कंडीशन, पॉपुलेशन बहुत बड़ी होनी चाहिए, there it should be a big population and the members of the population should be sexual reproduction perform करना चाहिए, यानी कि ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग होने चाहिए और रेंडम मेटिंग करते हो, ऑर्गेनिजम्स परफॉर्म रैंडम मेटिंग, ठीक है। ये तीसरी कंडीशन दी इन्होंने, ये तो मैंने डेफिनेशन में भी लिखी हुई है। अब ये सारे जो कंडीशंस है जब फुलफिल होती हैं तभी क्या कर सकते हैं आप, हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ह्यूमन करते हैं, म्यूटेशन अचानक नहीं होता है, पॉपुलेशन बहुत बड़ी है, सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं। अब इस कंडीशन के बेसिस पर उन्होंने एक इक्वेशन दी। इक्वेशन में इन्होंने क्या कहा, कुछ टर्म्स समझ लो, आप सभी ने समझे ही होंगे टर्म्स के बारे में। जैसे मैं कुछ टर्म्स लिखती हूँ, यहाँ पर लिखा मैंने होमोजाइगस। होमोजाइगस का मतलब क्या होता है, when both the alleles are same, ठीक है, जब दोनों एलील सेम है तो होमोजाइगस। हेटेरोजाइगस का मतलब क्या हुआ, when both the alleles are different. एक और टर्म समझो, ये सभी आप डी एन ए आर एन ए जब स्ट्रक्चर जेनेटिक्स पढ़ते हो उसमें सभी ने पढ़ा हुआ है। डोमिनेंट का मतलब क्या होता है, जो अपने आप को एक्सप्रेस कर ले, वो एलील जो अपने आप को एक्सप्रेस कर ले, ठीक है। रेसेसिव क्या होता है, ये अपने आप को तभी एक्सप्रेस कर सकता है जब इसके पास इसी के जैसा एक और एलील हो। समझ में आ गया। तो जैसे होमोजाइगस कंडीशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर होमोजाइगस कंडीशन सपोज कर लो एक अलील है ए, ठीक है, किसी पॉपुलेशन में एक अलील है, इन्होंने ए को रिप्रेजेंट किया स्मॉल पी से। अगर होमोजाइगस कंडीशन है तो क्या होगा, डबल ए। डबल ए को इन्होंने क्या लिख दिया भाई, पी स्क्वायर लिख सकते हैं। स्मॉल पी है, कैपिटल पी नहीं है, ठीक है। अब देखते हैं रिसेसिव कंडीशन, ये कैसी कंडीशन हो गई? आप कहोगे ma'am this is homozygous dominant. Dominant को हम हमेशा कैपिटल से लिखते हैं, कैपिटल से लिखा है और दोनों सेम है इसीलिए होमोजाइगस लगाया है, ठीक है। दूसरा बात करते हैं, यहाँ पर मैंने लिया स्मॉल ए, स्मॉल ए भी क्या है मैम, इसको रिप्रेजेंट किया इन्होंने क्यू से, स्मॉल लिया है इसका मतलब ये है रिसेसिव। रिसेसिव मतलब जो अकेला होगा तो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा, ये अपने आप को सिर्फ तभी एक्सप्रेस करेगा जब इसके पास इसके जैसे दो होंगे। यानी कि ये कैसा हो गया होमोजाइगस, होमो मीन्स सिमिलर, और कैसा है रिसेसिव। एक और कंडीशन उन्होंने दी, उन्होंने कहा ये होमोजाइगस होमोजाइगस कंडीशन तो समझ में आ गई। उन्होंने बोला कई बार ऐसा भी हो सकता है दो अलील आपस में क्रॉस कर रहे हो, यानी कि कैपिटल ए भी एक साथ आ जाए, स्मॉल ए भी आ जाए साथ में, बिल्कुल हो सकता है। तो इसको इन्होंने क्या रिप्रेजेंट करेंगे, कैपिटल ए क्या है पी, स्मॉल ए क्या है क्यू, ठीक है। उन्होंने बोला किसी भी पॉपुलेशन में अगर या तो आपको ये मिलेगा, या तो आपको ये मिलेगा फ्रीक्वेंसी, या तो आपको ये मिलेगी। और पी क्यू को इन्होंने लिखा यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी हम निकालने वाले हैं इसको बैलेंस करने के लिए इन्होंने कहा इसके आगे डबल लगा दो, टू पी क्यू होता है किसी भी पॉपुलेशन में। अब इसके बेसिस पर इन्होंने जो रिएक्शन दी या हार्डी वीनबर्ग जो इक्वेशन हम कहते हैं, जो इक्वेशन इन्होंने दी उस इक्वेशन को कुछ ऐसे लिखा जाता है। इन्होंने कहा कि P square plus Q square क्या है, ये सब एलील्स हैं, they all are alleles, this is allele, ये भी एक अलील है। कॉम्बिनेशन यही हो सकते हैं ना, किसी पॉपुलेशन में यही कॉम्बिनेशन तो आएंगे। इन्होंने कहा भैया जब हम इन सभी एलील्स की फ्रीक्वेंसी, देखो डेफिनेशन में क्या लिखा हुआ है, relative frequency of alleles, relative frequency, सारे सारे एलील्स की रिलेटिव फ्रीक्वेंसी लिख दो, ठीक है। होमोजाइगस डोमिनेंट की ये रही, होमोजाइगस रेसेसिव की ये रही, हेट्रोजाइगस, अच्छा इस कंडीशन को हम बोलते हैं heterozygous. Hetero means different gametes, ठीक है, दो अलग अलग गैमीट्स हैं, दो अलग अलग एलील्स हैं, इसीलिए इसको हेट्रो बोल रहे हैं। बाकी उन दोनों को हमने होमो बोला था, एक को हमने डोमिनेंट, एक को रेसेसिव बोला था। चलिए इन्होंने बोला relative frequency of alleles in a generation remains constant, constant कितना, is equals to one. ये है आपकी इक्वेशन ऑफ हार्डी वीनबर्ग। देख लो भाई, हार्डी वीनबर्ग की ये इक्वेशन होती है। यहां तक सभी को क्लियर है तो बताइए, हम आगे बढ़ते हैं। हार्डी वीनबर्ग की ये इक्वेशन है।
चलो, हार्डी वीनबर्ग की प्रिंसिपल की सिचुएशन समझ में आ रही है। यहाँ पर ये क्या कह रहा है कि रिलेटिव फ्रीक्वेंसी जो होती है किसी भी अलील की किसी भी एक बड़े पॉपुलेशन में अकर होने की हमेशा कांस्टेंट रहती है। अगर वो पॉपुलेशन बहुत बड़ी है, अगर वो पॉपुलेशन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती है, अगर वो पॉपुलेशन म्यूटेशन नहीं शो कर रही है, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है। और इन कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हुए उन्होंने ये इक्वेशन दी। और फिर जब उन्होंने ये इक्वेशन दी तो उन्होंने इस इक्वेशन में कहानियां, क्वेश्चंस भी दिए। क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में। चलिए, यहां तक क्लियर है, समझ में आया? P square plus Q square is equals to two P Q. अब जो क्वेश्चन यहाँ पर जनरेट होता है उस क्वेश्चन को यहाँ पर लिख लीजिए। क्वेश्चन लिखा हुआ है in a population of M N blood group, यहाँ लिख देती हूँ, एक पॉपुलेशन है जिसमें एम एन ब्लड ग्रुप की स्टडी की गई, एक बड़ी पॉपुलेशन है, ह्यूमन पॉपुलेशन ले लो या कोई भी ले लो, नहीं ह्यूमन का एम एन का होता है, मंकी का होता है, ठीक है। एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है जिसमें ब्लड ग्रुप को स्टडी किया गया और कहा गया कि उसमें एम ब्लड ग्रुप की जो फ्रीक्वेंसी होती है, frequency of M blood group is zero point seven and frequency of occurrence of N blood group is zero point three, then what will be the frequency of heterozygous? Question ये है अब, what will be the frequency of heterozygous individual in a population? इस पॉपुलेशन में हेटेरोजाइगस की, अच्छा, और यहाँ पर आपको याद रखना है इक्वेशन क्या है, फिर लिख देती हूँ P square plus Q square is equals to two P Q, ठीक है। ये आपकी इक्वेशन है, इस इक्वेशन को लगाना है और आंसर सॉल्व करना है। एम एन ब्लड ग्रुप की स्टडी की गई है, एम एन में से एम ब्लड ग्रुप के अपीयर होने की फ्रीक्वेंसी है point seven, N blood group के अपीयर होने की फ्रीक्वेंसी है पॉइंट थ्री। हमें पता करना है हेटेरोजाइगस, और हेटेरोजाइगस हम किसे कहते हैं, अगर आपको ये दिमाग में रिकॉल होगा तो आप इस आंसर को बड़ी आसानी से दे दोगे ना। देते हैं दो मिनट, उसके बाद आंसर बताएंगे, इसका सॉल्व करके बताएंगे पूरा। What will be the frequency of heterozygous individuals in a population? एक बड़ी पॉपुलेशन में बताइए। एम ब्लड ग्रुप भी अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहा है, एन ब्लड ग्रुप भी अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहा है, ये दोनों अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, ये दोनों होमोजाइगस हैं। हमें बताना है हेटेरोजाइगस का। <clears throat> चलिए बताइए, चलिए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। इसके बाद हमें एक और क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। ये हमें क्या बोल रहा है, जो एम ब्लड ग्रुप है उसने अपने आप को एक्सप्रेस किया है, एम ब्लड ग्रुप ने अपने आप को एक्सप्रेस किया है, एक्सप्रेस किया है तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है भैया, इसके अपीयर होने की फ्रीक्वेंसी कितनी है, point seven. M blood group ने अपने आप को एक्सप्रेस कर लिया है, इसका मतलब क्या हम एम को इक्विवेलेंट मान लें किसके, पी के? बिल्कुल मान सकते हैं। इन्होंने बोला कि एन ब्लड ग्रुप भी अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहा है, ठीक है, एन ब्लड ग्रुप, और इसके अपीयर होने की फ्रीक्वेंसी कितनी है, पॉइंट थ्री। तो क्या हम इसको क्यू के इक्विवेलेंट मान सकते हैं? बिल्कुल मान सकते हैं। इसने हमसे क्या पूछा जो है, हेटेरोजाइगस की फ्रीक्वेंसी बताइए, हेटेरोजाइगस इंडिविजुअल, और हेटेरोजाइगस कंडीशन को मैंने क्या रिप्रेजेंट किया था, पी क्यू। और जब अगर हमें इसकी फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो हम इसके आगे डबल लगा देंगे, यही तो मैंने पीछे बताया था। Let's see, यहाँ पर यहाँ पर मैंने क्या बोला था, ये है हेटेरोजाइगस कंडीशन, आपसे ये पूछा गया है, ये दिया है, ये दिया है और आपसे पूछा ये गया है, ठीक है। यहाँ पर तो हमें क्या निकालना है, टू पी क्यू। सिंपल सी बात है, टू पी क्यू में वैल्यू पुट कर दो, क्या हो जाएगा, two into P is point seven, Q is point three, multiply कर दो, इसका आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है।
Zero point four two. ये है आपकी हेटेरोजाइगस की फ्रीक्वेंसी, यानी कि M N blood group, M N blood group किन किन लोगों का होने वाला है, this will be the frequency of occurrence of M N blood group और heterozygous blood group in a particular population. Frequency हमें डायरेक्ट दी हुई है, हमें पॉइंट सेवन, हमें इंडिविजुअल नहीं दिए। अगर आपसे ऐसे बोला जाए कि एक पॉपुलेशन है हजार लोगों की, उसमें से चार सौ लोग जो है वो एम ब्लड ग्रुप के हैं, आठ सौ लोग एन ब्लड ग्रुप के हैं, तो हमें बता दीजिए हेटेरोजाइगस की क्या पॉसिबिलिटी होगी। तो पैसे पहले आपको इंडिविजुअल्स को फ्रीक्वेंसी में चेंज करना पड़ेगा, यानी कि पॉइंट सेवन पॉइंट थ्री जैसा आंसर लेके आना पड़ेगा, फिर आप हेटेरोजाइगस का आंसर निकालोगे। समझ में आया यहाँ पर कोई दिक्कत, कोई परेशानी बताइए जरा। जीरो पॉइंट फोर टू आ जाएगा। क्रॉस चेक करना चाहते हैं यहाँ पर, क्रॉस चेक करें हम यहाँ पर। चलिए, हमें ये बोला गया है जब हम इन तीनों का सम करेंगे तो हमें वैल्यू क्या मिलनी चाहिए, वन के इक्वल मिलनी चाहिए, है ना। हम क्रॉस चेक कर लेते हैं। क्रॉस चेक कैसे करेंगे, दूसरे कलर से करेंगे। चलो क्रॉस चेक करते हैं। <clears throat> इसने क्या बोला भैया, पॉइंट सेवन फ्रीक्वेंसी है पी की, पी स्क्वायर निकाल लो, यानी कि point seven into point seven करो, कितना हो जाता है पॉइंट फोर्टी नाइन, है ना। यानी कि पी स्क्वायर इतना आ गया। क्यू स्क्वायर निकालो, क्यू कितना है point three, point three into point three करो, point three into point three क्या हो जाएगा zero point zero nine. P square आ गया, क्यू स्क्वायर आ गया, टू पी क्यू आ गया। वैल्यू रखो इस इक्वेशन में, क्या है, पी स्क्वायर कितना आया zero point four nine plus Q square कितना आया zero point zero nine plus two P Q कितना आया है जीरो पॉइंट फोर टू। इन सभी का सम करोगे it will be equals to one. अगर इन सभी का वन इक्वल आ रहा है, इसका मतलब आपने तीनों की फ्रीक्वेंसी सही कैलकुलेट की है। ये हमने क्रॉस चेक कर लिया है। फ्रीक्वेंसी अगर आपको क्रॉस चेक करके निकालनी है तो this is how you can cross check, और आपके आंसर को नीट का, ये नीट और ट्वेल्थ दोनों के लेवल का क्वेश्चन है और आया हुआ सवाल है, इसीलिए आपको बता रही हूँ कि डायरेक्टली अगर आपको फ्रीक्वेंसी के फॉर्म में दे रहा है तो आप डायरेक्टली वैल्यू पुट करो और आंसर निकालो। लेकिन अगर आपको इंडिविजुअल दे दी कि एक पॉपुलेशन में इतने आदमी इस ग्रुप के हैं, इतने आदमी इस ग्रुप के हैं, फिर आपसे पूछा जाए कि फ्रीक्वेंसी बताओ, तो पहले आपको जो नॉर्मल इंडिविजुअल दिए हैं उनको फ्रीक्वेंसी में चेंज करना है, ये पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर करके, फिर उसके बाद आप हेटेरोजाइगस की फ्रीक्वेंसी आराम से निकाल सकते हो। एक और क्वेश्चन करें यहाँ पर, कोई प्रॉब्लम? चलो ठीक है, एक और क्वेश्चन करते हैं। एक पॉपुलेशन है, एक और क्वेश्चन है यहाँ पर, है ना। In a population of thousand individual, हजार लोग हैं उस पॉपुलेशन में, ठीक है, उसमें से homozygous dominant A A represent करने वाले तीन सौ अस्सी लोग हैं, ठीक है। ए ए कंडीशन को, सॉरी तीन सौ साठ लिख देती हूँ मैं यहाँ पर, तीन सौ साठ लोग हैं जो होमोजाइगस डोमिनेंट हैं। इनमें से चार सौ अस्सी हैं जो हेटेरोजाइगस कंडीशन को बताते हैं और उसमें से एक सौ साठ हैं जो सॉरी एक सौ साठ हैं जो कि in a population of तीन सौ साठ रिप्रेजेंट करते हैं होमोजाइगस डोमिनेंट, ठीक है, चार सौ अस्सी और एक सौ साठ, चार सौ अस्सी रिप्रेजेंट करते हैं हेटेरोजाइगस कंडीशन और एक सौ साठ रिप्रेजेंट करते हैं होमोजाइगस कंडीशन। अब हमें क्या बनाना है, what will be the frequency of occurrence of A allele। एक सिंगल ए लगाया है, डबल ए भी लगा नहीं लगाया। ए एलील के इस पॉपुलेशन में अपीयर होने की फ्रीक्वेंसी क्या होगी? सिंपल सा मैं आपको लॉजिक दे सकी हूँ दे चुकी हूँ। ये नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स हैं, चार सौ साठ लोग होमोजाइगस डोमिनेंट हैं, चार सौ अस्सी लोग हेटेरोजाइगस डोमिनेंट हैं, एक सौ साठ लोग होमोजाइगस रेसेसिव हैं। इनको आप पहले फ्रीक्वेंसी में चेंज कर लो, उसके बाद आप उनको पर्टिकुलर ए एलील की फ्रीक्वेंसी कितनी होने वाली है वो निकाल लो। चलिए फटाफट से सॉल्यूशन करके बताइए, फिर मैं आपको बताती हूँ। एक मिनट का टाइम और सवाल सॉल्व करेंगे। चलिए बताइए, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ज्यादा सिंपल। हमें पॉपुलेशन दी हुई है थाउजेंड, इसका भी कुछ ना कुछ यूज होगा, जरूर होगा। थाउजेंड इंडिविजुअल की पॉपुलेशन दी हुई है। देखो सॉल्यूशन अगर हम करें, हमें क्या दिया हुआ है, डबल ए, कितना दिया हुआ है तीन सौ साठ। डबल ए का मतलब क्या हो गया, आप इसे पी स्क्वायर लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। पी स्क्वायर लिख रहे हैं यानी कि डबल ए है, यानी कि थ्री सिक्सटी है।
ठीक है, आवाज आ रही है, चलो ठीक है। क्या बोला मैंने, डबल ए है यानी कि पी स्क्वायर आपको दिया हुआ है, लेकिन ये फ्रीक्वेंसी नहीं है, ये क्या दिया हुआ है आपको, नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स। तो पहले हम इसकी क्या निकालते हैं, इसका फ्रीक्वेंसी निकालते हैं। भैया हजार लोगों में से तीन सौ साठ लोग हैं जो homo sorry hetero homozygous dominant show करते हैं डबल ए डबल ए को, यानी कि लोग तो तीन सौ साठ है पर आउट ऑफ थाउजेंड है। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, जल्दी बताओ। इसको अगर हम सॉल्व करें पॉइंट थ्री सिक्स आ जाएगा, ठीक है, पॉइंट थ्री सिक्स यहाँ पे आ गया। ये यहाँ पर क्या आया है आपका पी स्क्वायर, ठीक है, स्क्वायर आया है यानी कि ए स्क्वायर आया है। हमें तो ए की फ्रीक्वेंसी निकालनी है, सिर्फ ए वाले की। ए वाले की निकालने के लिए स्क्वायर को हम क्या करेंगे भैया, ये हम ले आएंगे अंडर रूट में। अंडर रूट में क्या कर दोगे, पॉइंट थ्री सिक्स और नीचे क्या आ जाएगा, ये हंड्रेड आ जाएगा। आ, यहाँ पर आगे सॉल्व कर लो। अच्छा पॉइंट थ्री सिक्स को लिखा है, सॉल्व नहीं किया ना हमने इसको, हम जीरो से जीरो काट दिया और थर्टी सिक्स का थर्टी सिक्स रहेगा, इसको हटा देंगे, मैं ऐसे ही रेज कर देती हूँ। ये रहेगा आपका थर्टी सिक्स। यहाँ पर हमने इसको अंडर रूट में डाल दिया, स्क्वायर को हटा के अंडर रूट में जब भी हम डालते हैं। अब इसका अंडर रूट सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स और टेन, सिक्स बाई टेन आ जाएगा। पी की फ्रिक्वेंसी कितनी हो गई, पॉइंट सिक्स, देख लो। और पी क्या है, P is equivalent to A, यानी कि ए की फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, पॉइंट सिक्स। कोई दिक्कत यहाँ पर किसी को, कोई प्रॉब्लम? फिर से सॉल्व करें, फिर से देखते हैं। भैया हमें ये दिए हुए तीन सौ साठ इंडिविजुअल ए ए हैं। ए ए का मतलब क्या हो गया, पी स्क्वायर है, हमने इसको ऐसे ही माना है। ये क्या है आपका, टू पी क्यू है, है ना। ये क्या है आपका, क्यू स्क्वायर है, सिंपल सी बात है। इसने हमें पर्सन दिए हैं, पहले हम इसकी फ्रीक्वेंसी निकाल लेते हैं कि एक्चुअल में नंबर की जगह अगर हम फ्रीक्वेंसी देखें तो पॉपुलेशन में क्या फ्रीक्वेंसी है इसकी, डबल की, स्क्वायर की। तो पहले थाउजेंड जितने इंडिविजुअल हैं उससे इसको डिवाइड करते हैं। डिवाइड किया तो हमारे पास वैल्यू क्या आई, ये आ गई, ठीक है। ये वैल्यू हमारी किसकी है, ये वैल्यू आपकी पी स्क्वायर की है। आपको पी निकालना है, स्क्वायर को हटा के हमेशा अंडर रूट लगाते हो, अंडर रूट में वैल्यू पुट कर दो, थर्टी सिक्स बाई टेन कितना आ गया, सिक्स बाई टेन। डिवाइड करोगे तो पी आपके पास कितना आ गया, पॉइंट सिक्स, यानी कि ए कितना है आपके पास, point six. Point six is the frequency of A allele to occur in a population of thousand individual. समझ में आ गया? किसी की भी आपसे पूछ सकता है भैया, टू पी क्यू की नहीं निकाल सकते। अगर आपसे हेटेरोजाइगस की पूछता तो आप क्या करते हैं यहाँ पर, ऑब्वियस सी बात है, फोर एटी को आप थाउजेंड से पहले डिवाइड कर देते, <clears throat> ये आपके पास क्या है, टू पी क्यू है ना। फिर जो भी आंसर आता है टू को उधर मूव करते, उधर डिवीजन में चला जाता, आपको हेटेरोजाइगस की एलील्स की फ्रीक्वेंसी पता चल जाती। अगर आपसे क्यू स्क्वायर का पूछा जाएगा या फिर आपसे पूछा गया कि स्मॉल ए स्मॉल की निकालिए, तो क्या करोगे आप, वन सिक्सटी बाय थाउजेंड कर दोगे। इजी वैल्यूज इतनी इजी दी जाएंगे आपको कैलकुलेशन के लिए कैलकुलेटर की या दिमाग लगाने या टाइम कंज्यूम करने की जरूरत ना पड़े। यहाँ पे सीधा सीधा अंडर रूट दिया, स्क्वायर रूट दिया हुआ है थर्टी सिक्स बाय हंड्रेड का, हम जानते हैं सिक्स और टेन का स्क्वायर रूट होता है ये, है ना। यहाँ पर भी आपसे यही बोल देगा, आपको अगर ए स्क्वायर की निकालनी है तो यहाँ पर ये तो आप निकाल लोगे क्यू स्क्वायर की, फिर जब एक क्यू की निकालनी है तो इसको आप अंडर रूट में डाल दो, वन सिक्सटी बाय थाउजेंड कर दो या फिर सिक्सटीन बाय हंड्रेड कर दो, है ना। चार चौक सोलह, फोर बाय टेन आ जाएगा। इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी आ जाएगी, जीरो पॉइंट फोर। क्यू की फ्रीक्वेंसी किसी की भी हमसे पूछ ले, हम तो सबकी निकाल सकते हैं फ्रीक्वेंसी यहाँ पर, क्योंकि हमारे पास एक एक ब्रह्मास्त्र है जो है हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल, और उस ब्रह्मास्त्र का इक्वेशन है P square plus Q square plus two P Q is equals to one. हमेशा ये कांस्टेंट रहता है, ठीक है। लेकिन एक ऐसी पॉपुलेशन जिसमें म्यूटेशन, हाँ नीट में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी कंडीशंस हैं जो हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल को सेटिस्फाई करती हैं, इनमें से किसी में भी चेंज हुआ तो हार्डी वीनबर्ग इक्वेशन वहां पर एप्लीकेबल नहीं होगी। समझ में आया? आप तो बस ये याद कर लो, और पहला कॉन्सेप्ट तो आप ये याद रखो, कहीं पर भी A A B B M M दे रहा है, आप उसको P Q two P Q से कंपेयर करना शुरू कर दिया करो, ठीक है। अगर आपको डायरेक्टली फ्रीक्वेंसी दी हुई है तो सीधा फॉर्मूला रखो, ठीक है। हेटेरोजाइगस पूछा है तो उसका फॉर्मूला रखो, होमोजाइगस पूछा है उसका फॉर्मूला रखो, सीधे कैलकुलेशन से आंसर निकालो। अगर आपसे नंबर ऑफ इंडिविजुअल दे रहा है पॉपुलेशन में तो नंबर ऑफ इंडिविजुअल लो, सबसे पहले नंबर ऑफ इंडिविजुअल की फ्रीक्वेंसी को चेंज करो, आउट ऑफ कितने इंडिविजुअल हैं डिवाइड कर दो और फिर स्क्वायर रूट निकाल लो, एक इंडिविजुअल एलील की आपको फ्रीक्वेंसी पता चल जाएगी। यही दो तरीके होते हैं जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, इन दो के अलावा कोई और तरीका नहीं है, ठीक है। समझ में आया? ये हो गया आपका छुट्टू सा एक टॉपिक रह गया था हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल का, वो भी मैंने आपको करा दिया है। थोड़ा सा हम किताब में भी झांक लेते हैं कि आपकी किताब क्या कह रही है। evolution लीजिए, हमारी किताब क्या कह रही है, सबसे पहले शुरुआत करते हैं। इसने हमें बोला है evolutionary biology origin of life के बारे में बताया है। origin of life में क्या इसने हमें बताया है? बिग बैंग थ्योरी, बिल्कुल बिग बैंग थ्योरी के बारे में बताया है जो हम पढ़ चुके हैं, है ना। एक सिंगल एक्सप्लोजन हुआ था जिसकी वजह से फिर ओरिजिन हुआ था यूनिवर्स का, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी, अच्छा सॉरी एक्सपेंड हुआ है हमारा यूनिवर्स इसकी वजह से, इसको हटाते हैं। चलिए इसके बाद बताया हमारा जो अर्थ है वो आज से लगभग चार पॉइंट पाँच बिलियन ईयर अगो पहले बना, यही मैंने आपको आज बताया था, क्वेश्चन भी आपको कराए थे। हाँ, उस वक्त हमारी पृथ्वी पर क्या क्या चीजें थी, क्या क्या नहीं थी, ये भी आपको पता होना चाहिए।
चलिए ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ। फिर थ्योरीज आई कि कैसी कैसी थ्योरीज आई हैं कि लाइफ का ओरिजिन कैसे कैसे हुआ है। किसी किसी ने कहा कि भगवान ने बनाया है, किसी ने कहा कि लाइफ थी, कैटास्ट्रॉफी की जो थ्योरी थी, कैटास्ट्रॉफी ए, ए, ए बायोजेनेसिस के बारे में बताया था। देखो प्री एग्जिस्टिंग नॉन लिविंग से लिविंग का बन, लिविंग बनते हैं, ये तो बहुत ही गलत थ्योरी थी। ए बायोजेनेसिस किसने दी, मतलब बहुत सारे साइंटिस्ट ने दी थी, क्योंकि उन्होंने बहुत सारी स्पॉन्टेनियस चीजें देख ली थी होते हुए। इसके बाद आपकी कौन सी आती है थ्योरी, ओपेरिन एंड हेल्डेन की हाइपोथेसिस आती है, जिसमें बताते हैं केमिकल evolution हुआ है। और ओपेरिन और हेल्डेन की हाइपोथेसिस को किसने, स्टैनले मिलर और यूरे ने एक्सप्लेन किया था। फिर बाद में देखो इन्होंने सारी अर्ली अर्थ की कंडीशन लेबोरेटरी में क्रिएट की और जो जो बात ओपेरिन और हेल्डेन ने की थी मिलर और यूरे ने उसे आ, आसानी से एक्सप्लेन कर दिया था विद एक्सपेरिमेंटल प्रूफ। ये पूरा एक्सपेरिमेंटल प्रूफ दिया हुआ है इसमें। और उन्हें तीन सिंपल अमाइनो एसिड्स मिले थे फाइनली, और उसके बेसिस पर उन्होंने बताया कि हाँ जी केमिकल से ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स बने और ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के कॉम्बिनेशन से लाइफ बनी है। ये पूरा एक्सपेरिमेंटल सेटअप है जो आपको याद रखना है। इसी की मैं शुरुआत में बात कर रही थी। ये स्टैनले मिलर और यूरे का एक्सपेरिमेंटल सेटअप था, ठीक है। सारी चीजें प्रॉपर लेवल कर देना, सभी गैसेस का प्रॉपर रेशियो बता देना। उसके बाद evolution ऑफ लाइफ फॉर्म्स के बारे में बहुत सारी थ्योरी दी गई। देखो क्या क्या नाम दिए हुए हैं यहाँ पर। यहाँ सीधे डार्विन के बारे में बताया गया है, आप जानते हो इससे पहले लमार्क ने भी ओरिजिन ऑफ लाइफ के बारे में बताया था। डार्विन की जो शिप थी उसका नाम एच एम एस बीगल था। इन्होंने डार्विन फिंचेस नाम का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया था जो अडेप्टिव रेडिएशन को और डाइवर्जेंट evolution को शो करता है। चलिए डार्विन फिंचेस। चलिए एल्फ्रेड वेलेस, ये भी मैंने बताया था। इन साइंटिस्ट ने क्या कहा था कि हमारा पूरा जो भी आ, आप कह सकते हो पूरा पृथ्वी जो है वो छह भागों में डिवाइड है। बायोजियोग्राफिकल एविडेंस इन्होंने दिया था एल्फ्रेड वेलेस ने, ठीक है। आगे बढ़े, what are the evidences of evolution. जब एविडेंसेस ऑफ evolution की बात आती है कि हमारे पास क्या सबूत हैं, तो आता है एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस, जहां पर आप देखते हो कि सभी वर्टिब्रेट्स के बच्चे एम्ब्रियोनिक स्टेज में सिमिलर दिखाई देते हैं, फिर बाद में वो धीरे धीरे अपने अपने पर्टिकुलर स्पीशीज के ऑर्गन्स को डेवलप करना शुरू कर देते हैं। पर initially they all look similar, why? Because they might have a common ancestor, ये हमें ऐसा बताता होगा। उसके बाद आर्न्स्ट हेकल ने भी एक थ्योरी दे दी थी जिसको आप कहते हो थ्योरी ऑफ जर्म प्लाज्म, है ना। ये सारी थ्योरीज मैं आपको बता चुकी हूँ। चलिए आगे बात करते हैं। वॉन बियर ने दी थी रिकैपिटुलेशन थ्योरी, ये तो आपके डायनासोर्स के पूर्वज बताए गए हैं। रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स कैसे आए हैं, देखो ये सभी रेप्टाइल्स हैं, ठीक है। सिमिलैरिटी, चलिए हाँ जी, ये यहाँ पर दे रहा है मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस। मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस में चीते का हाथ ले लो, ह्यूमन का हाथ ले लो, बर्ड्स के फैदर ले लो, बैट का विंग्स ले लो, ये सभी सिमिलर होते हैं। ये मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटी, मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस बताते हैं। और मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस में सबसे पहले हम होमोलोगस के बारे में बात करते हैं। ये होमोलोगस का एग्जाम्पल है। होमोलोगस जो है वो क्या शो करते हैं? डाइवर्जेंट evolution, एडेप्टिव रेडिएशन और कॉमन एंसेस्ट्री। हार्ड सीए करके मैंने शॉर्ट बताया था आपको, है ना। हार्ड सीए में क्या है? होमोलोगस ऑर्गन्स क्या करते हैं? एडेप्टिव रेडिएशन शो करते हैं, डाइवर्जेंट evolution शो करते हैं और कॉमन एंसेस्ट्री शो करते हैं। यही तो आपको बताया था मैंने। चलिए आगे बात करते हैं। और क्या दिया हुआ है होमोलोगस के अलावा? अच्छा, ये सारे एग्जाम्पल दिए हैं। बॉगेनविलिया, थॉर्न इन बॉगेनविलिया और कुकुरबिटा, इन सबका ओरिजिन सेम है, इसीलिए ये होमोलोगस ऑर्गन्स होते हैं। ये होमोलोगस ऑर्गन्स है सारे के सारे, ये सब मैंने आपको एग्जाम्पल दिए हुए हैं। होमोलोगस के अलावा ये इंडस्ट्रियल मेलानिज्म, नेचुरल सिलेक्शन का बेहतरीन एग्जाम्पल इंडस्ट्रियल मेलानिज्म, एक पूरा लेक्चर है, प्लीज इसको पढ़ लेना। पहले ग्रे वाले मॉथ बहुत ज्यादा पाया जाते थे और फिर ब्लैक वाले मॉथ ज्यादा पाए जाते थे, क्योंकि बैकग्राउंड ब्लैक हो गया तो ब्लैक से ब्लैक आराम से अपने आप को इन्होंने बचा लिया। यहाँ पर ग्रे से ग्रे तो इन्होंने आराम से अपने आप को बचा लिया, और जो प्रीडेटर थे फिर बाद में इनको खा गए और पहले इनको खा गए थे। इसीलिए क्या बताते हैं, नेचर भी अपने आप सिलेक्ट करती है। ये नेचुरल सिलेक्शन का एग्जाम्पल है आपका, ठीक है। इंडस्ट्रियल मेलानिज्म कहा जाता है इसको। उसके बाद मैंने एडेप्टिव रेडिएशन का कॉन्सेप्ट आपको बताया। एडेप्टिव रेडिएशन में डार्विन फिंचेस का बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल आता है, ठीक है। एडेप्टिव रेडिएशन हमें दो चीजें बताता है, एक तो कॉमन एंसेस्ट्री की वजह से evolution हुआ है और एक नॉन नो कॉमन एंसेस्ट्री की वजह से, जिसे हम डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट evolution बोलते हैं। ये डार्विन फिंचेस डाइवर्जेंट evolution का एग्जाम्पल है कि एक ही आइलैंड के अलग अलग एरियाज में पार गए पाई गई सिमिलर बर्ड्स में मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस है। क्यों? क्योंकि उन्होंने अलग अलग एरियाज के एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को अडेप्ट कर लिया था फीडिंग हैबिट की वजह से, इसीलिए इसको अडेप्टिव रेडिएशन कहा जाता है। अडेप्टिव रेडिएशन का एक और एग्जाम्पल है हमारे पास मार्सुपियल्स। ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स का भी मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था कल। ये सारे के सारे देखने में एक दूसरे से बहुत ज्यादा अलग है, but they all belong to same area, same ancestor. Why? Because they all have adapted to different different environments because of their different different habits. इसीलिए ये भी डाइवर्जेंट evolution को बताते हैं। ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स के अलावा एक और एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था, देखिए ये दिया हुआ है, प्लेसेंटल मैमल्स और ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स को जब हम देखते हैं, एक अमेरिका में पाया जाता है, एक ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं, ठीक है। इनको जब आप कंपेयर करते हो ये मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटी शो करते हैं। Why? Because they have similar habits but they are living in different different countries, different different areas, they have different different ancestors, still they show similarity in their morphological structures. Why? Because they are sharing similar characters, इनकी सिमिलर आदतें हैं, इसीलिए ये कहलाता है कन्वर्जेंट evolution का एग्जाम्पल आपका। देखो यही सब दिया हुआ है आपकी बुक में और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है, ये सब मैंने आपको पढ़ाया, ठीक है। ये हो गया आपका। इसके बाद आया आपका मैकेनिज्म ऑफ evolution, जिसमें आता है आपका हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल के बारे में। ये हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल ही मैंने आज आपको समझाया है कि यहाँ पर आपको फ्रिक्वेंसी कैसे निकालनी होती है। इनका एक ब्रह्मास्त्र है, एक पूरी इक्वेशन है जिसे आप बोलते हो P square plus Q square plus two P Q is equals to one, it will always remain constant. ठीक है जी, चलिए आगे देखें यहाँ पर क्या दिया हुआ है, आगे देखते हैं। ये हो गया आपका ब्रीफ ऑफ evolution. चलो ठीक है, ये तो थोड़ा सा बता रहे हैं कि evolution कैसे कैसे हुआ है। मैंने आपको पूरा जियोलॉजिकल टाइम स्केल समझाया, ये पूरा जियोलॉजिकल टाइम स्केल है। देखो Carboniferous period, Permian, Triassic, Jurassic, Cretaceous, मैंने डिटेल में आपको पूरा चार्ट बनवाया है। प्लांट और एनिमल्स में क्या क्या evolution हुए हैं बाय the time, time के साथ उस टाइम पीरियड को क्या कहा जाता है उसके साथ मैंने आपको चार्ट बनवाया है। मैंने जो बनवाया उसको याद कर लो, वो ज़्यादा आसान है आपके लिए याद करना। ठीक है, यहाँ पर सब बताया गया है कि मैमल्स कैसे आए, मैमल्स से पहले बर्ड्स कैसे आई, बर्ड्स से पहले फिशेस कैसे आई, डायनासोर्स कैसे आए, किस वजह से डायनासोर्स एक्सटिंक्ट हो गई, ये सारी कहानियां मैंने आपको बता रखी है। ठीक है, चलिए ये human evolution जो कल मैंने आपका लेक्चर लिया है human evolution का, जिसमें आपको दो घंटे लगातार मैंने सिर्फ ह्यूमन के बारे में बताया, कैसे वो पच्चीस हजार साल पहले आया और पिछले दस हजार साल में उसने कितना evolution किया है। ये सारी कहानी हमने एन सी ई आर टी के अकॉर्डिंग ही और टाइम के साथ आपको पढ़ाई है। हमने evolution अपना कैसे पढ़ा है, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे क्या मौजूद हैं, कंकाल मौजूद हैं। हमें बहुत सारे कंकाल डिगिंग करने पर मिलते हैं, उन डिगिंग की वजह से ही हमें पता चला कि भैया ह्यूमन का evolution हुआ है। यहाँ पर आपका सिलेबस होता है कंप्लीट ट्वेल्थ का। क्वेश्चन करा दी आज मैंने, आपकी बुक पढ़ा दी मैंने आपको। एक छोटा सा टॉपिक था हार्डी वीनबर्ग प्रिंसिपल, वो प्रिंसिपल बता दिया, उसकी कंडीशन बता दी, उसकी इक्वेशन बता दी, सेटिस्फैक्शन बता दिया कि कैसे सेटिस्फाई होती है, कैसे आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं, न्यूमेरिकल सॉल्व करने का तरीका बता दिया। फ्रीक्वेंसी दी है तो डायरेक्ट फॉर्मूला रखो, डायरेक्ट वैल्यू डालो, आंसर निकालो। नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स दिए हैं तो पहले उसे फ्रीक्वेंसी के फॉर्म में लेके आओ, फिर उससे इंडिविजुअल एलील की फ्रीक्वेंसी निकालो इन अ पॉपुलेशन। बस इन्हीं दो कॉन्सेप्ट से आपके क्वेश्चन आते हैं मेडिकल और ट्वेल्थ में। कल से हम एक नया बैच शुरू करेंगे एक नई क्लास के लिए। क्लास ट्वेल्थ का आपका कंप्लीट होता है। फिर भी अगर आपको किसी चीज़ में कोई प्रॉब्लम है, किसी टॉपिक को दोबारा पढ़ना है तो मुझे बता दीजिएगा, हम उसको रिपीट कर लेंगे। तब तक के लिए take care, good night, bye bye.